Renshi Shabbir Ahangar, black belt fourth dan. Renshi Shabbir Ahangar का जन्म 11 जुलाई 1973 को एक सम्मानित परिवार में हुआ था। वह कराटे बुडोकन इंटरनेशनल से चौथा डैन ब्लैक बेल्ट है। रेंशी शब्बीर अहंगर ने अपने स्कूल के दिनों में मार्शल आर्ट में गहरी रुचि दिखाई और 2010 में जब वह दसवीं कक्षा में पढ़ रहे थे, समदो एमएमए के संस्थापक और अध्यक्ष प्रसिद्ध मास्टर क्योशी फैसल नजीर के मार्गदर्शन में अपना मार्शल आर्ट प्रशिक्षण शुरू किया। रेंशी शब्बीर अहंगर ने तीन साल के कठिन अभ्यास के बाद 2014 के आखिरी महीने में अपना ब्लैक बेल्ट फर्स्ट डैन हासिल किया। उसके बाद रेंशी ने उसी मास्टर के तहत और अधिक प्रशिक्षण प्राप्त किया और एक एक करके परीक्षाएं पास की, जब तक कि उन्हें अपना चौथा डैन ब्लैक बेल्ट नहीं मिल गया। Renshi Shabbir Ahangar Shabbir Ahangar martial art academy के साथ एमएमआई के प्रबंध निदेशक और मुख्य प्रशिक्षक हैं। Shabir Ahangar के साथ एमएमआई के बैनर तले और रेंशी Shabir Ahanger के प्रशिक्षण के तहत करोड़ों छात्रों को प्रशिक्षित किया जा रहा है और उनके द्वारा प्रशिक्षित छात्रों ने विभिन्न प्रतियोगिताओं के दौरान राज्य के साथ साथ राष्ट्रीय स्तर पर भी प्रतिनिधित्व किया है। रेंशी Shabir Ahanger एक अधिकृत प्रशिक्षक और मुख्य रेफरी हैं। भारतीय समदो एसोसिएशन के महासचिव रेंशी Shabir Ahanger ने कई राज्य और राष्ट्रीय स्तर की चैंपियनशिप में भाग लिया है और इन चैंपियनशिप से विभिन्न पदक जीते हैं। रेंशी Shabir Ahanger आत्मरक्षा, शारीरिक फिटनेस, आत्मविश्वास, राष्ट्रीय एकता आदि पर काम कर रहे हैं। रेंशी Shabir Ahanger Jammu Kashmir के युवाओं की छिपी हुई प्रतिभा, विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों के युवाओं की छिपी हुई प्रतिभा को उजागर करने में गहरी दिलचस्पी दिखा रहे हैं।